जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका अपने YouTube channel job talk India में। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं सुजुकी मोटर लिमिटेड कंपनी में दो बहुत ही बड़े कैंपस प्लेसमेंट का आयोजन कंपनी के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है, जिसमें टेंथ प्लस आईटीआई पास छात्र के लिए रोजगार पाने का सुनहरा मौका कंपनी के द्वारा सभी छात्रों को दिया जा रहा है। दोस्तों ये जो कैंपस प्लेसमेंट है वो मारुति सुजुकी कंपनी की तरफ से ओपन कैंपस प्लेसमेंट लगाए जा रहे हैं। इसमें आईटीआई पास जितने भी छात्र हैं वो सभी छात्र इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले रहे हैं, ले सकते हैं। और दोस्तों ये दोनों कैंपस प्लेसमेंट हैं अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग जगह लगाए जा रहे हैं। वीडियो को अंत तक देखें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सामने आने वाले बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि डेली ऐसे ही जॉब्स की वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक मिलते रहें, क्योंकि हम अपने चैनल पर डेली ऐसे ही जॉब्स की वीडियो डेली अपडेट करते हैं, वो भी ऐसी Job जो हंड्रेड परसेंट फ्री होती हैं और हंड्रेड परसेंट रियल होती हैं, जिनका किसी को भी किसी भी प्रकार का चार्ज नहीं देना होता है। चलिए तो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों कंपनी का नाम है Maruti Suzuki motor India private limited. ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी लार्ज कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, सबसे ज़्यादा कार मैन्युफैक्चरिंग करती है, वर्ल्ड की सबसे बड़ी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो उसी में आपको ये काम करने का मौका कंपनी के द्वारा दिया जा रहा है। आईटीआई पास छात्रों के लिए मारुति सुजुकी मोटर गुजरात में काम करने का सुनहरा मौका। मारुति सुजुकी मोटर गुजरात अपने दो बड़े कैंपस प्लेसमेंट का आयोजन कर रही है। इसका प्लांट आपको गुजरात में देखने को मिलेगा एक, ठीक है, वो गुजरात वाले प्लांट के लिए कंपनी भर्ती कर रही है। तो जितने भी छात्र जो गुजरात में Job करना चाहते हैं, गुजरात में जो प्लांट है मारुति सुजुकी का, उस, उसमें मतलब Job करना चाहते हैं, तो वो इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं। दोस्तों इसमें जो है आईटीआई पास छात्र भाग लेकर अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। दोनों कैंपस प्लेसमेंट को जानकारी आपको मैं पूरी वीडियो में बताऊंगा, कहां पर ये कैंपस प्लेसमेंट लगाए जा रहे हैं, ठीक है, और कौन-कौन छात्र और कौन सी डेट को ये कैंपस प्लेसमेंट लगेंगे। वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। इस जानकारी को आपने बेरोजगार दोस्तों में अवश्य शेयर करें और आपके पास यदि WhatsApp group, Facebook group, Telegram group या फिर कोई भी अदर सोशल मीडिया साइट का ग्रुप है जिसमें Job की वीडियो के नोटिफिकेशन आते हैं, तो वहाँ पर ये वीडियो को अवश्य शेयर करें और अपने दोस्तों में जिन लोगों को दोस्त Job की आवश्यकता है उनमें ये वीडियो को आप अवश्य शेयर करें। दोस्तों सुजुकी मोटर गुजरात में जो पहला कैंपस प्लेसमेंट है उसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ प्लस आईटीआई पास छात्र जितने भी हैं वो सभी छात्र इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं। मिनिमम आपके चालीस परसेंट टेंथ में होने चाहिए और पचास परसेंट मार्क्स आपके आईटीआई में होने चाहिए। ये इसमें कंपनी के द्वारा शर्तें रखी गई हैं। आपके जो हाई स्कूल टेंथ में आपके चालीस परसेंट मार्क होने चाहिए और आईटीआई में आपके पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तभी आप इस Job के लिए अप्लाई कर सकें। आईटीआई में ट्रेड की बात करें तो ITI fitter, turner, welder, electrician, tool and die maker, PPO, machinist, tractor mechanic, diesel mechanic, motor mechanic, painter, general and automobile, COE, इन सभी ट्रेड से अगर आपने आईटीआई पास कर रखी है तो आप जल्दी से जल्दी इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं। आईटीआई पास आउट ईयर की बात करें तो 2015 से 2022 के बीच में जितने भी छात्रों ने आईटीआई पास कर रखी है वो सभी छात्र इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं। एज की बात करें तो 18 से 24 साल के जितने भी कैंडिडेट हैं वो सभी कैंडिडेट इस Job में अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 24 से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। ये जो कैंपस प्लेसमेंट है पहला, इसमें सिर्फ मेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल के लिए वैकेंसी नहीं निकाली है कंपनी ने। सैलरी की बात करें तो बीस हज़ार सौ रुपये सी टी सी आपका रहने वाला है, ठीक है। और आपके जो इन, इन हैंड जो सैलरी आने वाली है वो चौदह हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये आपके अकाउंट में इन हैंड आपको सैलरी मिलने वाली है। अदर बेनिफिट्स कंपनी की तरफ से जो आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, यूनिफॉर्म, शूज़, मेडिकल इंश्योरेंस वगैरह और E S I, P F वगैरह, सब डायरी रेट, ठीक है, ये सभी फैसिलिटी आपको कंपनी की तरफ से दी जाने वाली हैं। और जो दूसरा कैंपस प्लेसमेंट है, ठीक है, यो ये जो कैंपस प्लेसमेंट है पहला, ठीक है, वो दो नवंबर को लगाया जा रहा है। दो नवंबर को ये government ITI Paplog district Mandi Himachal Pradesh में ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है पहला, ठीक है। अब पापलोग डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पर गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज है आ, उस पापलोग में, वहाँ पर ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है और इसमें सिर्फ हिमाचल प्रदेश के ही छात्र भाग ले सकते हैं। इसमें अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते, सिर्फ हिमाचल प्रदेश के ही कैंडिडेट इस Job के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों दूसरा जो कैंपस प्लेसमेंट है, सेकंड जो कैंपस प्लेसमेंट जो कंपनी के द्वारा लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है, वो भी टेंथ प्लस आईटीआई जितने भी छात्र हैं वो सभी छात्र इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं, ठीक है। वही इसमें भी चालीस परसेंट आपके टेंथ में कम से कम होने चाहिए और पचास परसेंट मार्क आपके आईटीआई में होने चाहिए, तभी आप इस कैंपस प्लेसमेंट में भाग ले सकते हैं। आईटीआई ट्रेड की बात करें तो ITI fitter, turner, welder, electrician, tool and die maker, PPO, machinist, tractor mechanical, diesel mechanical, motor mechanical, painter, general and automobile, COE, ठीक है। इन सभी ट्रेड से अगर आपने आईटीआई पास कर रखी है तो आप इस सेकंड जो कैंपस प्लेसमेंट है वो उसमें भी आप भाग ले सकते हैं। और इसमें आईटीआई पास आउट ईयर की बात करें तो इसमें 2017 से 2022 के बीच में जिन कैंडिडेट ने आईटीआई पास कर रखी है, वो सारे कैंडिडेट इस Job में अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो 18 से 24 साल के जितने भी कैंडिडेट हैं वो सभी कैंडिडेट इस वैकेंसी में जो निकाली है कंपनी ने वो भाग ले सकते हैं। आपकी एज 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 24 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ओनली मेल कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी है। लेकिन जो दूसरा कैंपस प्लेसमेंट है उसमें दो पोस्ट के लिए हायरिंग कंपनी कर रही है, अप्रेंटिस के लिए भी कर रही है, ठीक है, और एफटीई मतलब ट्रेनिंग बेस पे भी आपको कंपनी की तरफ से हायरिंग किया जा रहा है। अप्रेंटिस आपकी वन ईयर की होगी, एक साल के लिए अप्रेंटिस के लिए आपको भर्ती किया जाएगा। और एफटीई जो Job रहने वाली है आपकी, ठीक है, वो सेवन मंथ के लिए कंपनी पे पेरोल पे आपको कंपनी रखेगी। सेवन मंथ के लिए कंपनी एफटीई Job के लिए भर्ती कर रही है। सैलरी भी इसमें बीस हज़ार सौ रुपये और आपको इन हैंड जो सैलरी मिलने वाली है वो चौदह हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये इन हैंड आपकी सैलरी रहने वाली है। अदर बेनिफिट जो आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड कराए जाएंगे वो uniform, shoes, medical insurance, E S I, P F वगैरह, ये सब कंपनी की तरफ से आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। दूसरा जो कैंपस प्लेसमेंट है वो सात नवंबर को लगाया जा रहा है और सात नवंबर को जो इसका एड्रेस है वो government I T I Balasinor Sevaliya road near art and science college district Mahisagar Gujarat. Gujarat में ये दूसरा कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है सात नवंबर को। गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज है महिसागर गुजरात में। महिसागर एक बहुत ही बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। उसका एड्रेस लिखा हुआ है, आप एड्रेस नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। वहाँ पर ये कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। लेकिन जो दूसरा कैंपस प्लेसमेंट जो लगाया जा रहा है, ठीक है, उस कैंपस प्लेसमेंट में ये अभी डिसाइड नहीं किया गया है कि इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या सिर्फ गुजरात के, ठीक है। तो आपको ये मोबाइल नंबर डिस्प्ले पे शो हो रहे होंगे, ठीक है। इन मोबाइल नंबरों पर कॉल करके दूसरे कैंपस प्लेसमेंट के ये मोबाइल नंबर हैं, ठीक है। इन मोबाइल नंबरों पर कॉल करके आप इस Job के बारे में दूसरे जो कैंपस प्लेसमेंट है इसमें पूछ सकते हैं, आप अधिक जानकारी इस Job के बारे में प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, इस Job के बारे में तब आप कैंपस प्लेसमेंट में जाते हैं, दोनों कैंपस प्लेसमेंट में, तो आपको अपने साथ अपडेट रिज्यूम लेके जाना है। लेटेस्ट रिज्यूम आप बनवा के ले जाएं, किसी भी साइबर कैफ़े या खुद बना लें, ठीक है। एक आधार कार्ड, एक पैन कार्ड, टेंथ ट्वेल्थ जो भी आपने कर रखा है उसकी मार्कशीट, एक आईटीआई की मार्कशीट ओरिजिनल होनी चाहिए आपके पास, बैंक की पासबुक, चार कलर पासपोर्ट साइज फोटो, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपने साथ लेकर कैंपस प्लेसमेंट में जाने हैं। और ये Job हंड्रेड परसेंट फ्री है, हंड्रेड परसेंट रियल है, आपको किसी को भी किसी भी प्रकार का किसी को भी चार्ज नहीं देना है। दोस्तों, ऐसे ही डेली जॉब्स की अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सामने आने वाले बेल आइकन पर क्लिक कर लें। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।